हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय पर्यावरण अध्ययन के ऐसे फर्स्ट के एग्जाम को सॉल्व करेंगे जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। बच्चों, आप इससे अपने एग्जाम को मैच करेंगे कि आपने कितना सही किया है और कितना गलत किया है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले सभी बच्चे यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे। यहाँ पर बच्चों आप अपना सेक्शन लिखेंगे। क्वेश्चन है, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं राजस्थान, पंजाब, उत्तराखंड और तमिलनाडु। तो बच्चों फूलों की घाटी स्थित है उत्तराखंड में, तो इसके थर्ड ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है, गोवा में बोली जाने वाली भाषा है कौन सी है बच्चों? बंगाली, कन्नड़, कोंकणी या फिर असमिया। तो आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर थ्री कोंकणी। नेक्स्ट है, राजस्थान में उपयोग होने वाले पारंपरिक परिवहन के साधन का नाम बताइए। ऑप्शन है बच्चों ट्रॉली, बैलगाड़ी, ऊँट गाड़ी और जुगाड़ वाहन। तो इसका आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर थर्ड ऊँट गाड़ी। नेक्स्ट है, मधुमक्खी के छत्ते में अंडे कौन देता है? तो बच्चों ऑप्शन है काम करने वाली मधुमक्खी, रानी मधुमक्खी या फिर नर मधुमक्खी या प्यूपा। तो इसका आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर सेकंड रानी मधुमक्खी। नेक्स्ट है, हाथी अपने शरीर को ठंडा रखने के लिए अपने क्या हिलाते हैं? तो बच्चों ऑप्शन है पूंछ, कान, पैर, शरीर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड कान हिलाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, दिए गए कथनों के आगे सही या गलत लिखिए। आरटीई अधिनियम 2009 6 से 14 वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार प्रदान करता है। तो बच्चों सही है ये। नेक्स्ट है, हम पेड़ों के बिना नहीं रह सकते, तो ये बात भी सही है। हर बच्चे को स्कूल जाने का अधिकार नहीं है, तो बच्चों ये गलत बात है, प्रत्येक बच्चे को स्कूल जाने का अधिकार है। नेक्स्ट है, रेल में सफ़र करने के लिए सिर्फ प्लेटफॉर्म टिकट ही लेना काफ़ी होता है, तो बच्चों ये भी गलत है। नेक्स्ट है, रेलवे की समय सारणी रेलों के आने जाने का समय दिखाती है, तो बच्चों हाँ ये सही है। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बसों और ट्रकों में इस्तेमाल होने वाले ईंधन का नाम बताइए। तो बच्चों आंसर है डीजल, बसों और ट्रकों में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है, नदियों के पानी का स्रोत क्या है? तो बच्चों नदियों में पानी कहाँ से आता है? बर्फ का पिघलना, बर्फ के पिघलने से नदियाँ बनती हैं। नेक्स्ट है, अप्पा ने बस और नाव में यात्रा करने के लिए क्या खरीदा? तो बच्चों आंसर है टिकट खरीदा। नेक्स्ट है, वाहन में प्रयुक्त होने वाले एक पर्यावरण अनुकूल ईंधन का नाम बताइए। तो बच्चों आंसर है सीएनजी। नेक्स्ट है, श्रमिक मधुमक्खियां शहद के लिए फूलों से क्या एकत्र करती हैं? एकत्र कहते हैं इकट्ठे करने को, तो आंसर है बच्चों फूलों का रस। नेक्स्ट है, चित्र को पहचानिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
नीचे दिखाए गए ढांचे का नाम बताइए। तो बच्चों ये क्या है? ये पुल है जिस पर रेलगाड़ी जा रही है, तो यहाँ लिखेंगे पुल। नेक्स्ट है, नीचे दिखाए गए परिवार के प्रकार का नाम बताइए। तो बच्चों एक ऐसा परिवार है, ये है संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार उस परिवार को कहते हैं जिसमें हम अपने माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची, उनके बच्चों के साथ रहते हैं। नेक्स्ट है, इसमें रहने वाले कीट का नाम बताइए। तो बच्चों यहाँ पर ये पिक्चर दी गई है, इसमें कौन सा कीट रहता है? इसमें रहती हैं मधुमक्खियाँ, तो यहाँ लिखेंगे मधुमक्खी। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं जिनमें से आपको केवल एक क्वेश्चन का आंसर देना है। क्वेश्चन है, पानी हमारे लिए उपयोगी है, इस कथन की पुष्टि कीजिए। तो आंसर है बच्चों, पानी हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। पानी का उपयोग खाना पकाने, पीने, कपड़े धोने, नहाने और बर्तन धोने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, क्या आपके घर में शहद का प्रयोग होता है? शहद के क्या उपयोग हैं? तो बच्चों इसका आंसर है हाँ, हमारे घरों में शहद का इस्तेमाल किया जाता है। शहद में औषधीय गुण होते हैं और इसे घावों पर लगाया जाता है। खाने में चीनी के विकल्प के तौर पर शहद का इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.